हेलो नीट एस्पिरेंट्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया हो, अच्छे हो, मस्ती में हो, ठीक ठाक हो? तो अभी हम लोग बात करने वाले हैं कि जो NEET 2021 का जो फ़ेज़ टू का जो रजिस्ट्रेशन है, ठीक है, ये क्यों ज़रूरी है और इसमें जो एलेवेंथ का मार्क्स मांगा जा रहा है तो कौन से स्टूडेंट को अपलोड करना है, कौन से स्टूडेंट को अपलोड नहीं करना है, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक और सही से देखना। देखिए, क्योंकि इसके रिगार्डिंग जो है ना स्टूडेंट के माइंड में बहुत सारा डाउट्स है और रिमर्स भी है बहुत सारा, ठीक है। तो सबसे पहली बात कि जो एलेवेंथ का मार्क्स है ना, जो अपलोड करने के लिए बोल रहा है, वो हर स्टूडेंट को नहीं देना है, ठीक है। इसलिए ऐसा इसलिए बोल रहे हैं कि जो बहुत हमारे इंडिया में बहुत सारे जो बोर्ड हैं वो एलेवेंथ का मार्कशीट जो है, स्कोर कार्ड जो है अलग से नहीं देती है, ठीक है। तो उन स्टूडेंट को एलेवेंथ का मार्क्स नहीं देना है, ठीक है। जहाँ पे भी जिन स्टूडेंट को एलेवेंथ का मार्क्स और स्कोर कार्ड दिया जा रहा है, प्रॉपर स्कोर कार्ड, ठीक है, तो वो लोग जाके एलेवेंथ का मार्क्स जो है फ़ेज़ टू रजिस्ट्रेशन में यूज करें और अपलोड करें। बाकी जिन जहाँ भी अगर एलेवेंथ का मार्क्स नहीं दिया जाता है, नहीं स्कोर कार्ड नहीं अपलोड हो दिया जाता है, उनको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, उनसे इस इन सब चीज़ से उनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं होगा। हाँ, बट ये ध्यान रखना कि लास्ट डेट से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, अदरवाइज आपका जो रिजल्ट है नहीं आएगा, ठीक है। तो दैट्स वाई कि आप लोग सावधानीपूर्वक जो है अपना सब कुछ जो डिटेल्स है लास्ट डेट से पहले भर के ये हो जाना, अपने आप को सिक्योर कर लेना। अदरवाइज क्या होता है, लास्ट डेट पे जो सर्वर बिजी होने के कारण, जो ट्रैफिक होने के कारण जो सर्वर काफ़ी स्लो हो जाता है और दैट्स वाई बहुत सारे स्टूडेंट का छूट जाता है। तो लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है और आपको अपना फॉर्म पहले भर लेना है। तो आई थिंक आपका जो इलेवेंथ वाला मार्क्स का जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा और ये भी क्लियर हो गया होगा कि फेज़ टू का रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी क्यों है, ठीक है। और हाँ, इलेवेंथ के लिए जो मार्क्स मांगा गया है वो आप अपने स्कोर कार्ड से ही भरना, ठीक है। जो स्कोर कार्ड स्कूल की तरफ से प्रोवाइड करवाया गया, गया होगा आपको, वहाँ से जाके जाके डिटेल्स जानना। जिनको स्कोर कार्ड नहीं मिलता है, जो भी बोर्ड स्कोर कार्ड एलेवेंथ का नहीं प्रोवाइड करता है, उनको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, उनको स्कोर कार्ड नहीं देना है। आई होप कि आपको आपका जो डाउट्स है वो क्लियर हो गया होगा। तो फिर मिलते हैं एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।